हाई शुडेंट सावर्यू उम्मिद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे सेहत का ख्याल रखिए कि इस सेहत बहुत जरूरी है आपने जिस तरीके से कमेंट्स में हमारे लिए बाते लिखी थी हमारे चैनल के लिए बाते लिखी थी उससे हम खुस हैं प्रिसेट हुए हैं आप का बहुत बहुत धन्यवाब की अप देखते हैं एक सचायत है आप हमारे विड्यो को सेहर कम करते हैं एक नहीं के हम आपको फ्री में पढ़ा रहे हैं थोड़ा सा देखने के बाद में में मिनत कर लिया कीजिए वीडियों को सेर कीजिए ताकि और लोगों का भला हो सके इस महायग्डी में जहां पर हम मुप्त सिच्छा बांट रहे हैं इसमें थोड़ा सा युद्दान आप भी कर दीजिए ये विशेस क्लास है जिसमें हम जो अभी मुद्दा चल लहा है आप अगबारों में पढ़ते हूँगे चुनाबी बांट चुनाबी बांट क्या है ये क्यों मुद्दा बना हुआ है क्यों विपच्छ के नेता लोग इसका बिरोध कर रहे हैं सरकार का इस पर क्या कहना है और चुनाबी बांट आया ही क्यों क्या ज़रुदत थी इसकी इन सारे सवालों को आज समझने की कोशिस करेंगे चुकि यह मुद्दा बहुत सवाल वाला है यहां से सवाल बनेंगे आपके परिच्छाओं में खास कर यूप यस्टूडेंट्स हैं उनके परिच्छाओं मे गें आट कोशिस करेंगे चुनावी बांट को समझने की कि चुकि क्या है चर्चा में क्यूं है क्या क्या बाते हिसमर करें सरकार कि टो चर्द हैं केम सीनिटव करते हैं चुनावी बैंद एक जानकारी आपके लिए है हम इस क्लास के साथ साथ में एक वेबसाइट शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है only upsc.in इस वेबसाइट पर आपको प्लास का पूरा डिटियल उसके साथ में ही स्टेडी माटेरियल जिसमें current affairs होगा जिसमें GS के फूर्शन होंगे जिसमें GS के पढ़ने के लिए जो तक्ते हैं वो आपको मिलेंगे तो आपको सीधे सीधे गूगल पर जाकर के हमारी इस करना है notification को on कर लेना है ताकि जिए उस पर कोई नई चीज हो तो आपको मिल सके वहाँ पर आपको live session भी मिलेंगे तो इस वेबसाइट को आपको subscribe कर लेना है साथ ही जो हमें काम करते हैं कि अपने class के दौरान एक question आपको लिखने के लिए देते हैं जिसका उत्तर आप लिक साथ हो रहा है किस कारिक्रम को और ही आगे बढ़ाया जाए और इस पर मेहनत किया जाए उन सब की class में ब्याक्या होगी जो आपने उत्तरम को लिख कर भेजा है तो आप भी इस mail को note कर लीजी इस mail पर आपको question मिलेगा जिसका जवाब आपको लिखना होगा तो आगे आपके चुनाबी बान अब वहती गंभीर मुद्दा है जैसा कि आप देख रहे होंगे कि सदन नहीं चल रहा है संसद नहीं चल रहा है इसके वज़े से आखिर इसा क्या गंभीर बात इसमें है कि संसद में बैठे जो बिपच्च के नेता है वो सरकार को लगातार घेर रह होगे सबसे पहला प्रस्ञ हम इसमें बनाएंगे कि यह क्या है कि छिदाबी बांड है क्या इसको समझेने का कि इस दूसरा प्रस्ञ जो है वह यहां अचाह मैं ? चर्चा में क्यूं है और जो तीसरी बात इसमें है कि जो स्वतन्त्र निकाय और सरकार और विपच, स्वतन्त्र निकाय जिसमें आपका चुनावायोग आ जाएगा जिसमें आपकी आर्बियाई आ जाएगी जिसमें आपका जो बैंक बैंकिंग सिस्टम में वह आ जाएगा एवं सरकार जाएगा कमाद विपच्छ इन सब के तथ क्या है यह किस बेसिस पर बात कर रहे हैं जाहीं कह रहे हैं क्या सही कह रहे हैं जात कह रहे हैं इस सारी बातें हम इन सेग्मेंट में समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर पूरा मामला है क्या तो पहले की तरफ हम चलते हैं राजनेतिक पारिटियों को चळाने के लिए चभटा से नहीं नहीं है जब से राज Bowl रही जबसे राजनीत हो रही आइन intéressant सब से चनदा लेने का प्रावधान है हमारे यहां परंपरा रही है कि जो पॉलिटिकल पार्टियां है वो चनदा ले 묶ारती थी कैसे चनदा लेती थी उनका एक नियम था चनदा लेनेका कि अगर Kung गैब 20,000 रुपे बीस थो चनदा ले लेती है किसी से उसका जानकारी कि ज़रुत यह पड़ती थी कि कहा से आया कि उससे जादा जब होता था उन उनको जांकारी देना पड़ता था तो इसलिए समस्य ये पैदा हो रही थी कि जितनी भी पॉलिटिकल कायट गाट थी वो बीस हजार के हिसाब से चंदा लेती थी कि 20,000 को फला ने दिया 20,000 को फला ने दिया ऐसे में होता क्या था कि वो बहुत ज़़ा चंदा भी लेती थी और बात सामने नहीं आ पाती थी यानि कि ये चुनावी ब्रश्टाचार बन गया था इसका सल्यूसन निकालने के लिए ये कोसिस किया गया कि हम अपने बैंकिंग ब्यवस्ता में ही एक ब जो जाकर के खरीदेगा और उसकी जानकारी बेंक के पास रहेगे ताकी बार दर्सिता लाई जा सेके चुनाव में पारदर्सिता लाई जा सके अब इसमें बहुत सारे सवाल हैं जिरको हम एक एक करके समझने की कोशिस करेंगे तो मूलतिया यह समझ लिए कि चुनावी बांड जो है वो चुनाव लड़ने के लिए पुलिटिकल पाइटी जो चंदा लेती है उसके लिए एक बा इसको इंट्रिड्यूस करते उनने बताया कि बहुत ही रोचक बात है उनने कहा कि इससे पारदर्सिता जो है बढ़ जाएगी क्योंकि इसमें प्रावधान किया गया कि एगार दो हजार रुपे से आप उपर चंदा लेते हैं तो पूरी की पूरी जानकारी आपको देनी प बैंक के पाज जाएगा तो बैंक को जानकारी गी मिलेगा उसमें का फाम बढ़ा जाएगा इसमें पूरी डीटियल दी जाएगी उसके बाद में उसको बैंक बांड देगा उस बांड के माध्यम से पुलिटिकल पारड़ी को चंदा देगा यह पूरी बात थी चुनावी बांड के लाएक गया अब इसमें जो समस्याएं आ रहें चरचा में क्यूंए यह बहुत रोचक इसको कई भाग में बांड करके हम पढ़ेंगे तो सब्से पहली बात चुनावी बांड में एक सीच के लिए रह गया कि इसका उद्देश था की प्रिक्रिया में पार्दा सिता लाना यानि कि ट्रांसफेरेंसी लाने की जनुवत थी क्योंकि हमारे यहां चुनाओं में बहुत ज्यादा पैसे खर्च होते हैं लोग लुभावने वादे किये जाते हैं और उन्हों पूरा करने के लिए वैब गेट से जो सामने से कोई य बचने के लिए एक उपकराण बनाया गया कि इसके माध्यम से आपको पैसा लेना है चंदा लेना है ताकि एक पार्दर्सिता बन सके अब इसमें कई सवाल खड़े होते हैं सवाल कि इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि जो अभी अभी जिस चीज ने आग लगा दी है वह चीज एडियार की रिपोर्ट एडियार की एक रिपोर्ट आई है जिसने इस पूरे मामले को हवा दिया है एडियार क्या है एडियार एक इसोसेशन इसोसेशन फार्ड डेमोक्रेटिक रिफार्म इसने एक रपट जारी किया इसने एक रपट जारी करके बताया कि अक्टूबर 2018 से लिए करके 2019 अक्टूबर तक करीब 6128 करोण रुपए का चंदा आया 6128 करोण रुपए जो की 12113 या 213 जो फैक्ट है आप चेक कर लिजेगा इतने बांद के माध्यम से इतने रुपए पुलिटिकल पार्टियों को चंदा दिया गया है इसमें अब समस्चा कहा है समस्चा ये है कि इसमें 95% 95% जो चंदा गया है वो ततकाली जो सरकार है भारतिये जन्ता पार्टी की उसको मिला है यहां सी इस मुद्दे ने तूल पकड़ा एक गरमाहट आ गई पूरे राजनेतिक गल्यारों में एक हल्चल पैदा हो गया कि चंदा सिर्फ एक पुलिटिकल पार्टी को क्यों मिल रहा है अब इसके कई रीजन हो सकते हैं क्योंकि अगर कोई चंदा दे रहा है तो क्यों द हुद्दा है कि क्यों चीजे बाहर इतना बिरोध किया जा रहा है कि 2017 में चुनावी बांड आया था उसकी वज़े यह है कि अभी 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 इकबाल मिर्ची नाम के ब्यक्ति को आपने सुना होगा आपबारों में काफी रहा था आतंक वादीगत विधियों को ले करके व चुनावी बांड लाया गया तो क्या जो आतंक वादीगत विधियों में सामिल कंपनिया है वो पैसा कहां से ला रही है इनकी फंडिंग कहां से हो रही है इस सब को ले करके सवाल उठाना जायज है इसी लिए यह बहस बहुत तेज हो गई है तो शुरुआत से समझने की को कौशिस करते हैं कि चुनावी बांड को जायरी कौन करेगा कि कितने कितने औरुप़ए के बांड होंगे कब कब जायरी किये जाएंगे इसके बाद में एक क्रम में चीलिथे story को समझने की कोशिस करते तो वाई hair करते है 2017 के बजट के भासण में चुनाभी बांट को इंट्रिड्यूस किया गए इसमें प्रावधान ये है कि अगर 2000 रुपे से 2000 रुपे से जादा अगर किसी को चंदा लेना है किसी पुलिटिकल पार्टी को चंदा लेना है तो वो सिर्फ बांड के रुप में ने सकती है ठीक अब यहां पर दो चीज निकल करके आती है एक तो कौन पुलिटिकल पार्टी जिसको मिलेगा कौन सी राजनेतिक दल होंगे या कौन सी राजनेतिक दल होंगे जिनको मिलेगा अब ऐसा तो है नहीं कि हम जाए पार्टी बना ले उसके बार हमको भी फंट मिलने लगे ऐसा नहीं है है किस्मे भी सर्ते कौन सी राजनेतिक दल को मिलेगा किस प्रकार बिलेगा किस प्रकार मिलेगा तो सबसे पहली चीज़ यह है कि बॉन्ड के माध्धम से मिलेगा बॉन्ड के माध्धम से मिलेगा अब यह बॉन्ड क्या होता है जो अर्थसास में विद्धारती है वो जानते हैं उन्ड की बॉन्ड क्या होता है आप बंट बंट में पैसा जमा करते हैं ऐक कागश का टुकड़ा देता है इस पर ये लिखा होता है कि ये इतने रुपए का बंड आप खरीगते हैं वहां से फिर जा करके पुलिटिकल पार्टी को चंगा दे देते हैं और दो वस्कु suckerbridge कि कितने इन रुपएं के बांड है तो इसमें जो सबसे चोटा बांड एक थे जार रुपएका है कि एक थे पर हम उसके बाद में जो दूसरा और नहीं दडस जार रुपए का है, एक लाख, तीसरा एक लाख का है, चौथा है दस लाख का, और पाँचवा है एक करूण का, पाँच स्लेव में बटे हुए हैं बाँड, एक हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख, और एक करूण, इन में यह बटे हुए हैं कि इतने रुपए के बाँड आप खरीच सकते हैं, खरीदेंगे कहां से, खरीदेंगे यस्बियाई बैंक से, इस ब्याई बैंक से आप जा करके इस बांड को खरीच सकते हैं, कब खरीदेंगे, एक नया परस्म जनरेट होता है, कि कब खरीदेंगे, कि खरीदेंगे कब, इसके लिए एक ब्यवस्था यह बनाई गई है, कि सरकार जो है, एक अधिस्वूचना जारी करके बताएगी, कि इस तारिक से ले करके, इस तारिक तक आप बांड खरीच सकते हैं, तो वो समय समय पर अधिस्वूचना जारी करके बताएगी, कि आप खला तारिक से ले करके, खला तारिक तक बांड खरीच सकते हैं, दूसरी चीज यह बॉन्ड कब तक मानने होंगे जिसे मान लो आज की तारीक को आमने बॉन्ड खरीं लिया आज जा करके आपने इस वी आई बैंक में एक हजार रुपे का बॉन्ड खरीं लिया किसी राहलेती दल को चंदा देने के लिए तो यह bond कब तक मानने हुगा? तो यह bond 15 दिन तक मानने हुगा खरीदनी के देट से ले करके 15 दिन तक यह मानने हुगा इसको आप ले जा करके किसी political party को देंगे, डोनेट करेंगे वो political party जा करके वहां से उस चंदे को ले लेगी तो इसमें जो factual बात है, वो आप note करते चलिएगा कि bond में कितने slave है, तो इसमें 5 slave है कौन जारी करेगा? SBI जारे करेगी कब जारी करेगी? यह सरकार अजसूचना देखर के बतायागी कि अब से अब तक बिगएगा, कब से कब तक बिगएगा यहां पर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं, सरकार के निस्ठा को ले करके क्योंकि एक सामान गाइड लाइन होती है, सरकार अपने हिसाब से कही बार इसको जारी कर लेती है ये से करनाठा चुनाओं से पहले जारी किया गया, महाराथा चुनाओं से पहले जारी किया गया, तो इस पर भी जो पच्छी पार्टिया उनका विरोध है, कि इसके जारी करने की तिथी में भी सरकार कहीं न कहीं अपने फाइदे को लेकर के चल रही है, ये उनका विरोध है इसमें आपने स्लेव देख लिया, आपने देख लिया कि कितने दिन तक यह मान रहूंगे, कौन जारी करेगा , यह सारी चीजिए आप लिए आपने देख लिया, अब बात करते हैं कि कौन सी राजनेतिक दल है या कौन सी पॉलिटिकल पार्टियां है जिनको जा चंदा मिल सकता है ऐसा तो है नहीं कि सब को मिल जाएगा कोई नहीं नहीं प्रावधान किया गया है प्रावधान यह है कि 51 के जन प्रत्मिधी अधनियम के तहट जो पॉलिटिकल पार्टियां इसमें दर्ज हैं जन पॉलिटिकल पार्टियां दर्ज हैं उनमें एक सर्थ रखी गई है कि कौन पा सकता है जिसे मान लो कि कि तीन पार्टि का हम नाम ले लेते हैं जिसे बीजेपी है भारतिय जनता पार्टि आइंसी है, इंडियन नस्नल कांघ्रेस, ब्झेएपी है, यह तीन पार्टियों का एक्जामपल हम लेकी चल रहे हैं कि एक है भारतिय जन्ता पार्टी एक है आई एंसी और एक वीएसपी है सर्थ इसमें यह है कि जन प्रतिन्दी अधनियम उनीस सो एक्यावन में यह पुलिटिकल पार्टी दर्ज होनी चाहिए अभी एक सर्थ अगरे जिसको पूरा करना जरूरी चाहिए तिसमें तो जितना ऊंट पड़ा है इसका एक प्रतिसात मत कम से कम इनको हासिल हुआ हूँ तो इसको ध्यान से सुनिए गए फैक्ट बात है कि जो पुलिटिकल पार्टिया उन्नीस सो एक क्यामन के जल प्रत्रिदी अजनियम में दर्ज हैं तथा चंदा लेने से पहले जो आम चुनाव हुआ है उसमें कम से कम एक प्रतिसक्त मत उने कुल मत का हासिल किया है तब ही वो इस चंदे को सुविकार कर सकती है उनको यह चंदा बिल सकता है तो हमने यह समझ लिया कि कौन जारीकर सकता है किसको जारीकर सकता है किसको जारी कर सकता है तथा किस किस स्लेव में यह चीजें हों जो है कितने रुपए में यह बॉंड है यह सारी चीजों को हमने समझ लिया है अब अगले क्लास में हम यह समझने की कोशिस करेंगे कि यह आज इस पर सरकार दिपच तथा सोतंत्र निकाय क्या विचार रखते हैं उनकी अपने अपने तरक क्या है कि क्यूं सही है क्यूं गलत है इस सारे चीजों को हम अगले क्लास में समझेंगे वहाँ पर हम यह भी समझेंगे कि यह जो विरोध है अचानक बहुत तेज क्यों हो गया है इसकी सीमाय क्या क्या है इसमें सरकार के द्वारा बताएगे जो पच्छ है उसमें कितनी सतनिष्ठा है या विपच्छ विरोध क्यों कर रहा है वेजा विरोध तो नहीं कर रहा है इस सारे चीजिएंट को समझने के लिए आपको हमारे अगले च्लास का इंतजार करना पड़ेगा उसमें हमें इस चीज़ेंको आपको बताएंगे तो इसपर आख को लाइक कीजिए और हमारे चेनल को सबस्क्राइब कीजिए इस क्लास का सवाल और उसके बाद में इस वीडियो को आप share कीजिए, share नहीं करते हैं दूसरी चीज ये है कि इस class का सवाल भी आप note कर लीजिए जिसको आपको हमारे mail only upsc group at the rate gmail.com पर भेजना है इस class का सवाल आप पर पर उठाइए और note कर लीजिए सवाल ये है चुनाबी बांड क्या है तथा इसमें कितने स्लेव है उदाहरन सहित इसकी ब्याक्षा कीजिए सवाल फिर से बता रहा हूँ चुनाबी बांड क्या है तथा इसमें कितने स्लेव है उदाहरन सहित ब्याक्षा कीजिए तो आप आगले वीडियो का इंतजार कीजिए उसमें आपको आगे की बातों को बताएंगे वहाँ फिर से आपको एक नया प्रस्न मिलेगा इसका उत्तर आपको लिखकर भेजना होगा थेंक्यू